हेलो नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आज अपने इस वीडियो में बात करेंगे कॉलेज लेक्चरर की वैकेंसी को लेकर। बहुत ही बड़ी बिग अपडेट है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। वीडियो में बने रहिए एंड तक। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ के आपको पल पल के अपडेट मिलती रहेगी। ठीक है दोस्तों, आपको बता दें कि जो मामला है जो कॉलेज लेक्चरर का, एक महीने के बाद लगभग इसका एग्ज़ाम होना तय हो गया था, इसकी एग्ज़ाम डेट भी आ गई थी, लेकिन कुछ विद्यार्थी है वो हाई कोर्ट की शरण ले ली थी। हाई कोर्ट में जाने का क्या रीज़न है वो भी अपने सबसे पहले जानते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि बड़ी बात तो ये है कि हाई कोर्ट ने उनकी सुनवाई कर आरपीएससी को एक नोटिस जारी कर दिया गया है कि बच्चों के साथ अन्याय क्यों कर रहे हो। चलिए जानते हैं कि बच्चों ने क्या कहा उस कोर्ट में। तो उन्होंने कहा कि सरकार ने 2013 के बाद सेट एग्ज़ाम नहीं करवाने की वजह से बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो इस कॉलेज लेक्चरर की वैकेंसी में पार्टिसिपेट नहीं कर पा रहे हैं। इसकी वजह से उन्होंने हाई कोर्ट की शरण ली है कि जो ये एग्ज़ाम है उससे पहले सेट का एग्ज़ाम करवाया जाए, उसके बाद में कॉलेज लेक्चरर की वैकेंसी कराई जाए, ताकि हम इस वैकेंसी में पार्टिसिपेट कर सकें। और उनका कहना भी सही है कि फिर भी बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे वंचित रह गए थे, इसलिए हाई कोर्ट ने आरपीएससी को नोटिस जारी किया और कहा कि आपने ऐसा क्यों किया कि सेट एग्ज़ाम भी ना ना होने के बावजूद भी आपने इस पहले इसका एग्ज़ाम करवा रहे हो। तो आरपीएससी इसका क्या इसका उनको हाई कोर्ट में आदेश उनको बताती है कि क्या रीज़न देती है कि भी हमने इस वजह से ये एग्ज़ाम पूरा कारण देंगे। अगर उनका ठोस कारण रहा तो एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं होगा, अगर उनका कोई ठोस कारण नहीं है तो एग्ज़ाम 100% दोस्तों पोस्टपोन हो जाएगा और लगभग मान के चलिए फिर आपका एग्ज़ाम एक साल आगे खिसक जाएगा। ठीक है, कम से कम मान के चलिए, क्योंकि आपको पता है इतना लंबा क्यों जाएगा, क्योंकि उससे पहले सेट का एग्ज़ाम होगा, फिर उसका रिजल्ट आएगा, फिर दोबारा फॉर्म भराए जाएंगे, क्योंकि जिन बहुत सारे तो कंपटीशन भी बढ़ेगा, दोबारा फॉर्म भराए जाएंगे। ठीक है, जैसा भी ये अगर ऐसा होता है तो जैसे भी नई अपडेट आएगी तो हम सबसे पहले आपको वीडियो के माध्यम से।